Hello everyone, good morning all of you. कैसे हैं आप सब यूट्यूब फैमिली? I hope आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। मैं पूनम वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने एक और न्यू ब्लॉग में। गाइस morning का टाइम है और मैं अभी सुबह के जो मेरे वर्क बेसिक काम होते हैं तो बस वही कर रही हूँ, झाड़ू पोछे का सुबह सुबह यही काम रहता है। और अभी घर में सभी लोग सोए हुए हैं, हमारा क्लब चल रहा है और हस्बैंड की आज थोड़ी सी मतलब जो हेडेक वगैरह हो रहा था रात से, तो आज उनकी थोड़ी सी तबीयत ख़राब है, तो वो आज जल्दी से उठे नहीं है। पाँच बजे उठे थे तो एक घंटे की हमारी कोच क्लास चलती है तो वो लेके सो गए थे।
लेते हैं कौन है एक्साइटेड अपना हैंड रेज करके वी बनाकर तो आप बता सकते हैं यस ये I am very much excited. तो चलो इधर चलते हैं। हाँ देखो सीमा मैम काफी एक्साइटेड, उन्हें पता है वी बनाने से जल्दी कॉल पर ले लेते हैं। तो वेलकम करेंगे सीमा मैम का। वेलकम मैम, क्या रिजल्ट आपने लिया है?
Good morning sir.
Good morning Seema ma'am. तो मैम क्या रिजल्ट आपने लिया है? कितना टाइम आपका हो गया क्लब में आए हुए?
मैंने भी जी सर, मुझे भी यहाँ पे सर फोर मंथ हो गए हैं और मैंने अपना चौदह के जी वेट लॉस किया है सर।
क्या बात है जी, फोर मंथ के लिए
पहले जी सर, और न्यू रिजल्ट जल्दी मैं नए साल पे दे दूँगी सर। <laughs>
और ये देखिए सीमा मैम को सुना आपने, कितनी खुश है वो, कितने सारे हेल्थ चैलेंज उन्हें थे और उन्होंने अपना ट्वेल्व के जी वेट लॉस किया है। शानदार परिणाम उन्होंने इस कम्युनिटी से लिया है और ये सब हो पाया है इस कम्युनिटी की वजह से, उनके कोच की वजह से, है ना। यहाँ पे जिस पे भी परिणाम आते हैं वो उनकी कोच की गाइडलाइन में रहने की वजह से आते हैं। अगर आप अपने कोच को हंड्रेड परसेंट फॉलो करते हो तो रिजल्ट भी शानदार आता है गाइज। किसी ने तीस किलो, बीस किलो, पच्चीस किलो, चालीस किलो तक यहाँ पे वेट लॉस किए हैं लोगों ने।
जी सर, ये मेरा बारह के जी का रिजल्ट है।
काफी इम्प्रूवमेंट है पहले से। और अभी आपको कितना वेट लॉस करना है इस क्लब के माध्यम से?
तो सीमा मैम ने काफ़ी ज़बरदस्त परिणाम यहाँ से लिया है, काफ़ी अमेजिंग परिणाम लिया है और इतने कम समय में उन्होंने अपना ट्वेल्व के जी वेट लॉस कर लिया है। और जहाँ तक मैं जानती हूँ लोग आज जिम में लगे पड़े हैं वेट लॉस करने के लिए। देखिए जिम जो है वो फिट फिट रहने के लिए हमें अच्छा है, हमें जिम जाना चाहिए, वर्कआउट वगैरह करना चाहिए, लेकिन ये जो भी जिम होती है, जो भी वर्कआउट आप करते हो, ये सिर्फ हमारे fitness में ट्वेंटी परसेंट रोल ही अदा करता है एंड एटी परसेंट रोल होता है हमारे खाने पीने का। लेकिन हमें कब क्या खाना है, कैसे खाना है, क्या नहीं खाना है और कब पानी पीना चाहिए, कब नहीं पीना चाहिए, है ना। खाने के बाद हमें तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसी छोटी-छोटी बहुत सारी बातें होती हैं जो हमारा हमारा जो कोच होता है, जो यहाँ से हमें मिलता है, तो वो हमें सिखाते हैं। एंड अभी morning का टाइम है, फिट क्लब ख़त्म हो गया था, उसके बाद मैं बाहर आ गई थी और ये पालक और बथुआ लाई थी मैं मंडी से, तो ये मैंने बाहर रख दिया था रात को ओस में। उसके बाद मैं छत पे आ गई थी और आज मैं साग बनाऊंगी। मौसम बहुत अच्छा हो रहा था गाइज और चारों तरफ बादल हो रहे हैं, पुरवाई चल रही है हल्की हल्की।
और बहुत अच्छा मौसम हो रहा था और मैं चली गई थी अभी छत पे। तो आज मैं साग बनाऊंगी गाइज़ और मक्के की रोटियां बनाऊंगी। तो बहुत टाइम के बाद साग बना रही हूँ आज मैं। और सर्दियों के टाइम पे साग भुजी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और साग किस किस को पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताना। वैसे मेरे ससुराल में चने का साग बनता है तो इसलिए साग हमारे यहाँ ज़्यादा खाया जाता है। हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है, हस्बैंड को पसंद है तो मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये देखिए मौसम देखिए कितना अच्छा हो रहा है, कितना सुहाना मौसम हो रहा है। और ये सामने जो पेड़ है ना, इस पर आमी लगी हुई है और अभी आमी का कोई टाइम नहीं है, पता नहीं कौन सा पेड़ है जिस पे आमी अभी भी आ रही है, तो उस पर आमी लगी हुई है, उसका फ़ोटो मैंने लिया था। और चारों तरफ का व्यू ले दिखाया है मैंने आपको। ये देखिए मुरादाबाद का व्यू है ये, और कितना शानदार लग रहा है, कितनी शांति है ना यहाँ पे, बहुत शांति है। और लोग ना शहरों में बहुत ज़्यादा देर से उठते हैं, सो के नहीं उठते हैं, मतलब लेट उठते हैं। तो जो लोग अपने आप को फिट रखना चाहते हैं या लाइफ टाइम फिट रहना चाहते हैं ना, उन्हें हमेशा जल्दी उठना चाहिए, morning में सुबह उठना चाहिए, है ना, तो अच्छा रहता है। ये देखो फ्रेंड, मैंने कैमरे को जूम किया है और आमी दिख रही है ना आपको, तो ऐसी बहुत सारी आमी लगी हुई थी उस पेड़ पे, तो मैं जल्दी से इधर आ गई थी कहीं कोई मुझे देख ना ले कि क्या कर रही है इधर को, आ, हमारी वीडियो बना रही है हमारे पौधों की, है ना, तो अच्छा नहीं लगता। शहरों में वैसे भी एक दूसरे से कोई बात तो करता नहीं है, और जैसे गाँव में एक दूसरे से बातें करते हैं, मिलजुल के रहते हैं, तो ऐसे शहर में नहीं होता है। तो सभी लोग यहाँ पे मतलब अपने काम से काम रखते हैं, बहुत ज़्यादा किसी से मेल मिलाप या घर पे आना जाना नहीं होता है शहर में। तो आपको तो पता ही है ना, मैं सुबह जल्दी उठ जाती हूँ और हमेशा मतलब पाँच बजे ही उठ जाती हूँ। और मैं थोड़ा योगा, वर्कआउट और जो भी मेरे बेसिक काम होते हैं, जैसे कि सुबह सुबह उठ के हमें गुनगुना पानी पीना चाहिए, मुंह में घुमा घुमा के पानी पीना चाहिए, तो दो तीन गिलास पानी मैं पी लेती हूँ सात आठ बजे तक। आठ बजे मेरा शेक हो जाता है। तो अभी मैं जा रही हूँ नीचे और मैं बनाऊँगी साग। और वैसे ना कल मेरी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, मुझे बहुत ज़्यादा नज़र बहुत लगती है गाइस, बहुत ज़्यादा नज़र लगती है। तो हस्बैंड जी ने मेरी नज़र उतार दी थी। वैसे तो हस्बैंड जी उतार देते हैं क्योंकि घर में कोई भी आ, बड़ा बुज़ुर्ग नहीं है, सास नहीं है ना, तो इसलिए हस्बैंड ही उतारते हैं मेरी नज़र। तो पता नहीं क्यों ये नज़र मुझे पहले से ही लगती है, बचपन से ही अभी तक लगती है। और इसका भी कोई उपाय हो ना आपके पास तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ये नज़र कैसे कम होगी मेरी लगनी, क्योंकि मैं जब भी थोड़ा सा सज संवर के बाहर निकलती हूँ तो किसी ना किसी इंसान की मुझे लगी जाती है नज़र। ऐसा नहीं है कि सभी की लगती है, ऐसा नहीं है, किसी एक इंसान की नज़र हमेशा मुझे लग ही जाती है जब भी मैं बाहर निकलती हूँ। और अभी मैं आ गई हूँ नीचे, मैं जा रही हूँ किचन में। तो जो भी मैंने बथुआ पालक रखा था उसको मैं अंदर लेके आ गई थी। और पहले मैं पीऊँगी एक ग्रीन टी, उससे पहले और साग बनाऊंगी मैं बाद में। तो अभी मेरा मन कर रहा था कि मैं एक ग्रीन टी या थोड़ा सा गर्म पानी बना के पीऊँगी और उसके बाद जो बाकी के काम है वो बाद में करूँगी।
वैसे तो मैंने morning में ही एक ग्रीन टी पी ली थी और एक गिलास गर्म पानी भी पी लिया था, तो अभी एक घंटे से ज़्यादा हो चुका है, तो इसलिए मैंने सोचा एक ग्रीन टी और पी लेती हूँ। और अभी सात बजे का समथिंग टाइम हो चुका है और अभी बहुत सारा काम भी करना बाकी है, तो उससे पहले मैंने सोचा एक ग्रीन टी और बना के पी लेती हूँ। वैसे भी हमें पानी पीना पीते रहना चाहिए और हमें दो बजे तक काफ़ी सारा पानी पी लेना चाहिए। यानी हमें पानी कितना पीना चाहिए, सॉरी मैं बताती हूँ आपको। तो अगर आपका वज़न साठ किलो है या पचास किलो है तो आपको ढाई से तीन लीटर पानी डेली पीना चाहिए, चाहे सर्दियाँ हों या गर्मियाँ हों। देखिए अगर आप पानी अगर नहीं पीते हैं, कम पीते हैं, तो आपकी बॉडी में बहुत सारे हेल्थ चैलेंज आपको आ सकते हैं, बॉडी अच्छे से प्रॉपर काम नहीं कर पाती है। तो पानी के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, हमारी स्किन ग्लो करती है, स्किन अच्छी रहती है, हेल्दी रहती है। तो पानी को प्रॉपर पीना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपका वेट एक कुंटल है तो आपको पाँच चार से पाँच लीटर पानी डेली पीना चाहिए, लेकिन अगर एक कुंटल से ऊपर है तो आपको ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए, चार से पाँच लीटर पानी बहुत ज़्यादा होता है। मैंने पूरे किच, किचन की भी साफ़ सफाई कर ली है, पानी भी भर दिया है, पूरे रूम को भी सेट कर दिया है और बिस्तर से दोबारा से झाड़ के बिस्तर को दोबारा से बिछा दिया है, पूरे बिस्तर को अच्छे से क्लीन करके। तो सुबह सुबह के ये सारे काम रहते हैं, फिर बच्चे स्कूल चले जाते हैं, हस्बैंड ऑफिस चले जाते हैं, तो बहुत सारा मुझे ही देखना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि आ, मतलब मैं ऐसे ही छोड़ दूँ, मुझे गंदगी बिल्कुल भी पसंद नहीं है, या कमरा हो या मेरा किचन हो। तो किचन में भी प्रॉपर मैं साफ़ सफाई का ध्यान पूरा रखती हूँ, क्योंकि मैं अगर घर में ही रहती हूँ और जिस दिन घर से बाहर चली जाती हूँ तो उस दिन थोड़ा बहुत लेट हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं गंदा छोड़ के सो जाती हूँ या गंदा रखती हूँ घर को। तो साफ़ सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान रखती हूँ। वैसे भी मेरी जो किचन है वो ओपन किचन है और जो मेरा रूम है ये थर्ड फ्लोर पर थर्ड फ्लोर पर है, तो बहुत ज़्यादा धूल वगैरह आती है जब भी हवा चलती है, तो मुझे साफ़ सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो साग को मैंने धो के चढ़ा दिया था, भगोने में रख दिया था, तो इसमें अदरक और मिर्ची वगैरह, नमक वगैरह मैंने डाल दिया है अच्छे से, और अच्छे से ये कुक हो चुका है। बेसन का आलन लगाया है मैंने, इसमें तीन चम्मच बेसन को घोल कर डाल दिया था। बीच में मुझे भूख लग गई थी तो मैंने सोचा चलो एक अमरूद काट लें, ये मंडी से मैं लेकर आई थी, तो काफ़ी बड़े बड़े अमरूद थे, आप देख रहे होंगे, देखो कितने बड़े बड़े अमरूद हैं, बहुत बड़ा अमरूद था। और ये मेरा साग बन के तैयार हो गया है। तो थोड़ी देर रखने के बाद मैंने इसको थोड़ा सा ठंडा कर लिया था और अभी भी थोड़ा सा गर्म था, तो मैंने मिक्सी में इसको पीसना है। मिक्सी में पीस के इसको तड़का लगा दूंगी मैं हींग का, प्याज का। तो बहुत ही अच्छा और यम्मी और टेस्टी बन के ये साग तैयार हुआ है। साग मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है गाइस। और मेरी जो बड़ी बेटी है, दोनों बेटियां मिलके यहाँ पे क्रिसमस ट्री की प्रिपेयरिंग कर रही हैं और इनको ये ट्री बनाना बहुत ही अच्छा लगता है। सो फाइनली फ्रेंड, ये है हमारी आज की लंच थाली, मक्का की रोटी, सरसों का साग <laughs> सरसों का साग नहीं सॉरी, बथुए का, पालक का साग है। तो आ जाइए फ्रेंड, किसको किसको पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड आज का ब्लॉग मेरा कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पर आप लोग नए आते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ऐसे ही प्यारे प्यारे कंटेंट मैं आपके लिए लाती रहूँगी और आपको कोई भी क्वेरी रहती है वेट लॉस से रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर कर।